नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब स्वागत है आप सभी का अच्छी टिप्स यूट्यूग चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा साथ घोरों की तस्वीर घर में कौन सी दिशामें लगाएं? दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंध तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्थ हो सके तो चलिए शुरू करते हैं वास्तु शास्त्र के अनुसार दौरते साथ घोरों की तस्वीर लगाना बहुत ही शुग होता है अगर आप अपने घर या दफ्तर में दौरते हुए घोरे की तस्वीर लगाते हैं तो यहां आपके कार्य में गती प्रदान करता है दौरते हुए घोडे सफलता, प्रक्ती और ताकत के प्रतीक होते हैं खासकर साथ दौरते हुए घोडे व्यवसाय की प्रक्ती का सूचक माने गए हैं क्योंकि शास्त्रों के अनुसार साथ अंक सार्वभौमिक है, प्राकृतिक है ध्यान देने वाली बात है कि इंद्रधनुष के रंग साथ होते हैं सब्तरिशी, शादी में साथ फेरे, साथ जन्म इत्यादी इसलिए साथ नंबर को प्रकृतिक और सार्वभौमिक माना गया है इसलिए साथ घोरों की तस्वीर को सर्वोतम माना गया है कहा लगाए साथ घोरों की तस्वीर व्यापार में प्रकृति के लिए अपने ओफिस की केविन में साथ दौरते हुए घोरों की तस्वीर लगाएं इन तस्वीरों को लगाते हुए इस बात का ध्यान रखें कि घोडों का मुह आफिस के अंदर की ओर आते हुए होना चाहिए और दक्षिन दीवार पर तस्वीर लगानी चाहिए दोडते हुए घोडे प्रगती के प्रतीक होते हैं ये कार्य में गती प्रदान करते हैं और जो व्यक्ती बार-बार इन घोडों को देखता है इसका सीधा असर व्यक्ती की कार्य प्रणाली पर पड़ता है आथ्व ये घोडे आपके कार्य में गती प्रदान कर सफलता दिलाने में मददगार साबित होंगे वास्तु शास्त्र के अनुसार दौरते हुए घोडों की तस्वीर को घर में लगाने का महत्व बताया गया है क्योंकि यह तस्वीर आपकी सफलता को गती देती है दौरते हुए घोडों की तस्वीर में खास तौर पर साथ घोडों की तस्वीर लगाना प्रक्ति पाने के लिए लाबकारी मानी जाती है साथ ही साथ का अंक भी शुभ माना जाता है वैसे तो इस प्रकार की तस्वीर को घर में कहीं पर भी लगा सकते हैं, लेकिन इसे घर की पूर्व दिशा में लगाने से अधिक लाभ मिलता है इस तस्वीर को घर में लगाने से जल्दी ही अच्छी नौकरी, नौकरी में प्रोमोशन और सामाजिक मानसम्मान के अलावा धन लाभ का भी योग बनता है दोड़ते हुए साथ घोडो की तस्वीर से सकारात्मक उर्जा उत्पन होती है, जो आपको प्रतेक शेत्र में तरक्की और सफलता दिलाती है ध्यान रखें की अकेले घोडे के तस्वीर ना लगाए क्योंकि इससे आपको फाइदा की जगह नुकसान हो सकता है, इससे धन का मार्ग रुकता है जब भी लगाए साथ घोडो की तस्वीर लगाए साथ घोडो की तस्वीर आपके करियर में बरक्कत लाती हैं, और साथ घोडो की तस्वीर घर में लगाने से जीवन में धन संबंधी ज्यादा उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलते स्थाई रूप से घर में लक्ष्मी का निवास होता है, इसके लिए घर के मुख्य हॉल के दक्षिनी दिवार पर घर के अंदर आते हुए मुख वाले घोडे की तस्वीर लगाना चाहिए घोडे का फोटो खरीडते समय इस बात का ध्यान जरूर रखें की घोडे का चहरा प्रसन्नचित मुद्रा में हो ना की आक्रोशित हो ध्यान रखें की घोड़े शक्ती और उर्जा का प्रतीक हैं और खास कर सफेद घोड़े सकारात्मक उर्जा के प्रतीक होते हैं इसलिए घर और ओफिस की नकारात्मक पूर्जा को दूर कर सकारात्मक पूर्जा को लाने के लिए सफेद साथ घोड़े की तस्वीर लगानी चाहिए. अगर आप कर से परिशान हैं, तो घर या दफ्तर के उत्तर पश्चिमी दिशा में आर्टिफिशियल घोड़े का जोड़ा रखें, यहां आपको किसी भी गिफ्ट शॉप पर आसानी से मिल जाएगी. कभी भी घोड़े की तस्वीर तूटी-फूटी ना लाए, इस पर विशेश ध्यान रखे. कभी भी तूटी-फूटी तस्वीर घर में नहीं लगाना चाहिए और ना ही धुंधली तस्वीर भी ना रखें. जिस तस्वीर में अलग-अलग दिशा में घोड़े दौड़ते नजर आए, वह तस्वीर नहीं लगाना चाहिए. दौड़ते हुए घोड़े की तस्वीर लगाए, तो इससे घर में सुख, समरिध्धी और लक्षमी का वास होता है. तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको जानकारी पसंद आई है, तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा लें. धन्यवाद.